Hello friends, welcome to our channel multi rose life. दोस्तों, अगर हम सुबह खाली पेट जो कुछ भी खाते या पीते हैं उसका असर सीधा हमारी स्किन, बॉडी और शरीर के अन्य अंगों पर दिखाई पड़ता है। इसलिए लोगों को सुबह खाली पेट ऐसी चीजें खानी या पीने की सलाह दी जाती है जिससे हमारे शरीर को लाभ पहुंचे। तभी कई लोग अपनी आदत और जरूरत के अनुसार सुबह गर्म पानी, किशमिश और दूध जैसी चीजों का सेवन करते हैं। साथियों, ठीक इसी तरह गुड़ खाना भी सेहत के लिए अच्छा होता है। गुड़ में विटामिन्स और मिनरल्स काफी मात्रा में होते हैं। गुड़ के इतने सारे फायदे हैं कि बच्चे से लेकर बूढ़ों तक सबको इसका सेवन जरूर करना चाहिए। खासकर खाली पेट गुड़ का सेवन करना बहुत जरूरी है, क्योंकि खाली पेट गुड़ खाने से शरीर से जुड़ी कई समस्याएं भी ठीक होती हैं। लेकिन दोस्तों, अधिकतर लोगों को इसके बारे में जानकारी नहीं होती है। तभी तो कुछ लोग गुड़ का सेवन ज्यादातर खाने के बाद स्वीट डिश के तौर पर करते हैं, या कुछ लोग अपना खाना ही गुड़ के साथ खाते हैं। तो वहीं कुछ लोग गुड़ की चाय पीना भी बहुत पसंद करते हैं। पर क्या आपको पता है, गुड़ का सेवन अगर आप खाली पेट सुबह सुबह करेंगे तो भी सेहत को कई फायदे मिलते हैं। इसलिए आज हम आपको सुबह खाली पेट गुड़ खाने के फायदों के बारे में बताएंगे। साथ ही ये भी बताएंगे कि कितना गुड़ खाना सेहत के लिए अच्छा होता है। तो चलिए साथियों, अब आपको बताते हैं सुबह खाली पेट गुड़ खाने के फायदों के बारे में। पहला, पेट से जुड़ी समस्याओं को दूर करता है गुड़। दोस्तों, आजकल की खराब लाइफस्टाइल और खान-पान की वजह से पेट से जुड़ी समस्या अक्सर लोगों को देखनी पड़ती है। आजकल हर एक व्यक्ति पेट की समस्या जैसे गैस, एसिडिटी, अपच और कब्ज से परेशान रहता है। ऐसे में रोज सुबह खाली पेट अगर आप गुड़ खाएंगे तो आपको बहुत फायदा होगा। गुड़ खाने से आपको इन समस्याओं से छुटकारा मिलता है और गुड़ आपकी पाचन शक्ति को बढ़ाने में भी मदद करता है। इसलिए आपको भी रोजाना सुबह खाली पेट गुड़ का सेवन करना चाहिए। इसके लिए आप एक छोटा टुकड़ा यानी 10 से 20 ग्राम गुड़ खा सकते हैं, आपको जरूर फायदा मिलेगा। दूसरा, वजन कम करने में है गुणकारी। दोस्तों, अगर आप मोटापे की समस्या से परेशान हैं और अपना वजन कम करना चाहते हैं तो आज से ही अपनी डाइट में गुड़ को शामिल कर लीजिए। इससे आपको बहुत फायदा मिलेगा। गुड़ में कई औषधीय गुण पाए जाते हैं जिससे बॉडी का एक्स्ट्रा फैट धीरे-धीरे घटने लगता है। इसलिए अगर आप अपने मोटापे से परेशान हैं तो आप भी रोज सुबह खाली पेट एक छोटा टुकड़ा गुड़ का जरूर खाएं, आपको खुद ही फर्क नजर आने लगेगा। तीसरा, खून की कमी को करता है दूर। साथियों, गुड़ में पर्याप्त मात्रा में आयरन पाया जाता है। ये शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा को बढ़ाने का काम करता है। इसलिए अगर आपके शरीर में भी खून की कमी है, आपको भी कमजोरी महसूस होती है, या चक्कर आते हैं तो बिना देरी करे आज से ही अपनी डाइट में गुड़ को जरूर शामिल करें, आपको बहुत फायदा मिलेगा। इसके लिए आप गुड़ की मात्रा को बढ़ा भी सकते हैं। आप एक या दो गुड़ के टुकड़े को सुबह खाली पेट खा सकते हैं, इससे आपको कोई नुकसान नहीं होगा। चौथा, इम्यूनिटी को भी करता है बूस्ट। दोस्तों, आजकल के वक्त में इम्यूनिटी स्ट्रांग रखना बेहद जरूरी हो गया है, क्योंकि हर तरफ वायरस का खतरा बढ़ चुका है, जिससे आए दिन कोई ना कोई बीमार हो जाता है। वो सिर्फ इसलिए क्योंकि उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर होता है। इसलिए ऐसे लोगों को गुड़ का सेवन जरूर करना चाहिए। गुड़ के सेवन से हम अपनी इम्यूनिटी को और भी ज्यादा मजबूत कर सकते हैं। इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करते हैं। इसलिए आप भी रोज सुबह खाली पेट गुड़ का सेवन जरूर करें। पांचवा, त्वचा के लिए गुणकारी है गुड़। दोस्तों, अगर आप त्वचा से जुड़ी समस्याओं जैसे मुहासे, झाइयां, दाग धब्बे से परेशान हैं तो सुबह खाली पेट गुड़ को जरूर खाएं, क्योंकि गुड़ खून साफ करने में कमाल का काम करता है। साथियों, अगर हमारा खून साफ होता है तो त्वचा से जुड़ी परेशानियां भी दूर हो जाती हैं। इसलिए अगर आप भी त्वचा से जुड़ी किसी भी परेशानी से जूझ रहे हैं तो एक बार गुड़ को अपनी डाइट में जरूर शामिल करें और सुबह खाली पेट एक टुकड़ा गुड़ को खाएं, आपको फर्क जरूर नजर आएगा। छठा, नींद न आने पे करें गुड़ का सेवन। दोस्तों, आजकल की बदलती लाइफस्टाइल और कई उलझनों के बीच लोगों को नींद न आने की समस्या होती है, जिसके लिए वो कई तरह की महंगी दवाइयों का सेवन करते हैं जो कि उनकी सेहत पर बुरा असर डालती हैं। ऐसे में साथियों, अगर आप दवाइयों को छोड़कर रोज सुबह खाली पेट गुड़ खाएंगे तो आपकी ये परेशानी जल्द ही खत्म हो जाएगी, क्योंकि गुड़ तनाव को कम कर नींद न आने की समस्या में राहत देता है। इसलिए अगर आपको भी नींद नहीं आती है तो आज से ही सुबह सुबह गुड़ खाना शुरू कर दीजिए। आप एक से दो टुकड़ा गुड़ का सेवन कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज हमने आपको सुबह खाली पेट गुड़ खाने के फायदों के बारे में बताया। अगर आप भी बताई गई इन बातों को ध्यान रखते हैं तो आप कई बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। साथियों, उम्मीद है कि ये जानकारियां आपके लिए बहुत फायदेमंद होंगी। ऐसी ही और महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए आज ही हमारे चैनल multi rose life को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें। Bye, take care, be happy. धन्यवाद।